इस वीडियो में हम जानेंगे कि msthapna जो मानव संपदा से जो हम छुट्टी लेते हैं ऑनलाइन लीव, उसी की जगह ऐप डेवलप की गई है msthapna, उस पर हम अपने हेड टीचर को कैसे करें रिपोर्टिंग ऑफिसर सेलेक्ट, यह हम इस वीडियो में केवल जानेंगे कि कैसे करें रिपोर्टिंग ऑफिसर सेलेक्ट। तो रिपोर्टिंग ऑफिसर सेलेक्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें सबसे पहले जाना पड़ेगा लॉगिन में। जैसे आपको लॉगिन दिख रहा है तो हमें यहाँ लॉगिन में जाना है, चाहे हमें छुट्टी लेनी हो या किसी की छुट्टी अप्रूव करनी हो या रिपोर्टिंग ऑफिसर सेलेक्ट करना हो, जाना हमें लॉगिन में ही पड़ता है। फिर हमें यहाँ से डिपार्टमेंट सेलेक्ट करना पड़ता है और यहाँ हमें अपना मानव संपदा कोड डालना पड़ता है। जो हमारा मानव संपदा कोड है वो हम इसमें डालते हैं। जैसे मैं अपना मानव संपदा कोड इसमें डाल रहा हूँ। फिर यहाँ से हम करते हैं इसको नेक्स्ट, और नेक्स्ट करते हैं तो फिर यहाँ से या ये अपना पासवर्ड यहाँ हम डालते हैं, यहाँ पासवर्ड डालते हैं, यहाँ हम टिक करते हैं कि I am not a robot, captcha verify होता है, फिर लॉगिन करते हैं और इस तरह से हमारा लॉगिन हो जाता है। और उसके बाद हम सेलेक्ट करते हैं रिपोर्टिंग ऑफिसर, वह कैसे सेलेक्ट करते हैं वह हम आगे जानेंगे। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ से हमने टिक किया तो आप देखोगे कि वेरीफाई हो रहा है कैप्चा। वेरीफाई होने का, verifying that you are not a robot, ये कैप्चा वेरीफाई होता है। फिर हम लॉगिन पर क्लिक करते हैं और फिर ये इस तरह से खुल के हमारे सामने आ जाता है। तो यहाँ हमें जाना रहता है, ऊपर देख रहे होगे हमें जाना रहेगा यहाँ लीव मैनेजमेंट में। तो लीव मैनेजमेंट में जैसे ही हम टिक करते हैं लीव मैनेजमेंट को, तो कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आता है हमारे सामने। तो पूरा इंटरफेस खुल के आने के बाद हम देखेंगे सबसे ही पहले है हमारा कि सेलेक्ट और चेंज रिपोर्टिंग ऑफिसर। तो यहाँ से हमें रिपोर्टिंग ऑफिसर सेलेक्ट करना है और चेंज करना है। तो इसके लिए जैसे ही हम इसे टिक करते हैं तो हम देखते हैं कि कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के फिर से हमारे सामने आ जाता है। तो यहाँ हमें अपना डिस्ट्रिक्ट चूज़ करना रहता है, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से हम बिलोंग करते हैं, जैसे हम बिजनौर से हैं। फिर हम सेलेक्ट लेबल, यानी कि रिपोर्टिंग ऑफिसर कौन से लेबल से सेलेक्ट करना चाह रहे हो, तो हमें स्कूल्स यानी कि हेड टीचर को करना है। तो सबसे नीचे रहता है, यहाँ आप देख रहे होंगे सबसे नीचे स्कूल ही लिखा हुआ है। तो यहाँ से हम स्कूल को जैसे ही सेलेक्ट करते हैं तो स्कूल की पूरे डिस्ट्रिक्ट के स्कूल्स की लिस्ट खुल के हमारे सामने आ जाती है। नीचे सेलेक्ट ऑफिस, यहाँ से सेलेक्ट ऑफिस में स्कूल्स की लिस्ट हमारे सामने आ जाती है। तो आप देखोगे अफजलगढ़ से शुरू हो रही है जे एच एस, ऐसे ही हम जिस भी ब्लॉक से बिलोंग करते हैं वहाँ से हम अपने स्कूल का नेम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे और इस तरह से हमारा रिपोर्टिंग ऑफिसर सेलेक्ट हो जाएगा। जैसे ही आप किसी भी स्कूल से हो वो यहाँ से सेलेक्ट कर लोगे। जैसे आप यहाँ देख रहे होंगे मेरा जे एच एस सिकरौंदा है, तो मैं यहाँ से जे एच एस सिकरौंदा को सेलेक्ट कर लूँगा। तो जैसे ही मैं सेलेक्ट करता हूँ तो ऐसे हमारा ये सेलेक्ट हो जाता है। और सेलेक्ट होने के बाद यहाँ से जिस भी ये एम्प्लॉय की लिस्ट आती है, जो हमारे हेड हैं उन्हें हम सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे हमारे हेड हैं रोहतास जी, तो हम रोहतास जी को यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर नीचे आता है कंफर्म रिपोर्टिंग ऑफिसर, तो हमें कंफर्म पे क्लिक करना पड़ता है। तो जैसे ही हम कंफर्म पे क्लिक करते हैं, are you sure you confirm Rohtas Singh as your reporting officer for leave, तो यहाँ से कंफर्म वाले मैसेज को आपको टिक करना पड़ेगा। कंफर्म करेंगे, जैसे ही हम कंफर्म करते हैं तो आप देखोगे कुछ ऐसी प्रोसेसिंग के बाद Rohtas Singh has been confirm as your reporting for leave, यानी छुट्टी के लिए अब कंफर्म हो गया। ओके को हम दबा देते हैं तो फिर ये हमारा बैक हो जाता है। आप देखोगे तो फिर से आपको लॉगिन करना पड़ता है दोबारा से अप्लाई करने के लिए छुट्टी। तो इस तरह से हम अप्लाई करते, रिपोर्टिंग ऑफिसर सेलेक्ट या चेंज करते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब माय चैनल यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। Thank you for watching this video.